हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो मीडियम लेंथ में flower with feather and layer cut करने वाली हूँ मैं। चलिए दिखाती हूँ कि कैसे क्या करना है। लेंथ आप देख सकते हैं, तो इनके बालों पे पहले भी स्टेप्स कट हो रखा है, तो मैं लेंथ शॉर्ट नहीं करूँगी और बस फ्लावर के साथ में लेयर कट मिक्स कर दूँगी। इससे क्या लुक भी अच्छा आ जाएगा और जो स्टेप्स कटिंग का पहले वाला लुक है वो थोड़ा थोड़ा सा कट हो जाएगा, तो एक फ्रेश लुक निकल के आएगा। तो सबसे पहले मैं करने वाली हूँ फ्लावर कटिंग। उसके लिए हेयर को इस तरीके से टू पार्ट्स में मैं डिवाइड कर लूँगी। हाफ एंड हाफ करना है। आप चाहें तो इसे थ्री पार्ट्स में भी डिवाइड करके कर सकते हैं, उसका भी वीडियो मैं डाल चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। हेयर को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे अच्छे से कोम करते हुए। अगर किसी के बालों में पहले से स्टेप्स कटिंग हो रखी हो और बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम ना हुआ हो तो आप ना उसे एक रीटच इस तरीके से दे सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। जो स्टेप्स होते हैं ना वो रिन्यू हो जाते हैं और बहुत अच्छा लगने लगता है, एक फ्रेश जो है स्टेप्स कटिंग का लुक निकल के आ जाता है। तो इस तरीके से जो है मुट्ठी में रोल करने के बाद में इसको बराबर आपको गोलाई से ट्रिम कर देना है। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा ही कट करेंगे, बहुत ज़्यादा कट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी को एक्स्ट्रा कटिंग करवानी है, थोड़े से शॉर्ट करवाने हैं, तो आप इसमें फ्लावर कटिंग में उसे ज़्यादा भी कट कर सकते हैं। इसके बाद में नीचे वाले हेयर को भी इस तरीके से एक साथ में ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। एक बार में आपको इस तरीके से मुट्ठी में रोल करना है। ग्रिपिंग आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब भी आप हेयर को लॉक करते हैं, ग्रिप करते हैं, तो जितने पे करेंगे उतने पे ही रहना चाहिए। अगर आपका जो लॉक है वो थोड़ा सा भी लूज़ होगा तो हेयर भी आपके इधर उधर हो जाएंगे, तो इससे आपका हेयर कट परफेक्ट नहीं होगा। तो जब भी आप हेयर को जितने पे होल्ड करते हैं या जितने पे लॉक करते हैं उतने पे ही रखना है आपको। तो इसको भी उसी तरीके से गोलाई से कट कर देना है। फ्लावर कट के बाद में डायरेक्ट हम इसमें यू कट भी साथ ही साथ कर लेंगे, क्योंकि जब फ्रंट से लेयर कट होगा तो उसके बाद में हमें और भी कोई एक्स्ट्रा प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा। तो यू कट आप सबको पता ही है, सेंटर से बराबर एंड साइड से तिरछा कट करना होगा। तो यहाँ पे मैं देखिए सेंटर से हेयर को निकाल रही हूँ। ये देखिए, आप चाहें तो आप लेयर कट करने के बाद भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे पहले यू कट करूँगी, उसके बाद फ्रंट से कटिंग करने वाली हूँ। तो इस तरीके से जो भी हेयर बढ़ चुका है, पतला दिख रहा है, उसको सिर्फ कट करके मैं निकाल दूंगी। गाइडलाइन के लिए थोड़े से हेयर को साइड वाले कटिंग करने वाले हेयर के साथ में मिक्स करेंगे और इस तरीके से कोम करते हुए अच्छे से टू फिंगर के बीच में आपको ग्रिप करना है और तिरछा कट कर देना है।
ये देखिए, तो यू कट करना बहुत बहुत इजी है और फिर भी यू कटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आती है कि मैम यू कट का अलग से वीडियो अपलोड करें, तो मैंने बहुत सारी वीडियो डाली है चैनल पे, अगर आप लोग चेक करोगे तो आपको मिल जाएंगी। फिर भी अगर आप देखना चाहते हैं तो फिर मैं अलग से एक और वीडियो अपलोड कर दूँगी। जी देखिए, इस तरह भी सेम वैसे ही करेंगे, जितना बड़ा दिख रहा है सिर्फ उसको मुझे कट करके निकाल देना है। तो इनके हेयर की ग्रोथ भी बहुत जल्दी लॉन्ग होती है, काफ़ी जल्दी इनके हेयर भी बढ़ते हैं क्योंकि हेयर की क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको मैं कंप्लीट कर ले रही हूँ। तो जो लोग हमेशा टाइम टाइम पे हेयर कट लेते रहते हैं और स्पा वगैरह लेते रहते हैं, तो वैसे भी उनके, उन लोगों के हेयर की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और बढ़ते भी बहुत हैं। तो ये साइड से मैं कंप्लीट कर ली हूँ। और किसी किसी का नेचुरली हेयर बहुत अच्छा ग्रो होता है, तो जैसे कि इनका हेयर बहुत जल्दी ग्रो करता है, जैसे मेरे खुद के हेयर भी बहुत जल्दी ग्रोथ होती है। जब भी मैं हेयर कट करती हूँ तो मुझे दो महीने में, आई थिंक दो से तीन महीने में मैं हेयर कट अपना करते ही रहती हूँ। तो यहाँ पे देखिए फिर से क्या करना है, हेयर को इस तरीके से हाफ एंड हाफ डिवाइड करके सामने की तरफ लेके आना है और अब मैं इसमें लेयर कट करने वाली हूँ। तो सबसे पहले ear to ear section divide करेंगे इस टाइप से और इसको हम एक साथ में ऐसा मिक्स कर लेंगे। तो सेंटर से नोज़ एरिया फ्रंट का सेंटर होता है जो हमारी स्ट्रेट लाइन होती है, तो दोनों तरफ से इक्वल हेयर को आपको निकालना है इस तरीके से देखिए, और मेज़र कर लेंगे। तो मैं मीडियम रखने वाली हूँ, बहुत शॉर्ट नहीं बहुत लॉन्ग नहीं, बराबर कट करेंगे। साइड वाले हेयर को भी सेम आपको ऐसे ही ग्रिप करके बराबर कट कर देना है। तो ये कटिंग का जो लुक है ना, ये भी बहुत अच्छा आता है। अगर किसी के हेयर थोड़े से अच्छे घने हैं, जैसे कि इनके हेयर की क्वालिटी है, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ अगर आप लेयर कट के साथ में फ्लावर कट मिक्स कर देते हैं तो बहुत अच्छा लुक निकल के आ जाता है, क्योंकि बैक से फ्लावर कट की वजह से उसमें बहुत अच्छे स्टेप्स आ जाते हैं और फ्रंट से लेयर कट की वजह से फ्रंट पे बहुत अच्छे स्टेप्स लेयर आते हैं। तो दोनों जब मिक्स होता है ना, front cutting and back cutting, तो बहुत अच्छा लुक निकल के आता है। इसके बाद में एक साथ में इस तरीके से कोम करके इसको हम थोड़ा सा फिर से देखेंगे और इसको थोड़ा थोड़ा सा कट करेंगे। ये देखिए इस टाइप से तिरछा कट करेंगे। जब साइड में लाके आप इस तरीके से ग्रिप करेंगे हेयर को ना एक साथ में, तो उसको हल्का सा तिरछा आप ट्रिम करेंगे, बराबर करने की ज़रूरत नहीं है। सेम वैसे ही आपको सेक्शन वाइज हेयर को निकालना है, गाइडलाइन के साथ में मिक्स करना है और ऐसा सामने की तरफ लाएंगे।
ये देखिए, और कट करेंगे। तो आप लोग में से बहुत लोग अभी भी पूछते रहते हैं कि लेज़र और लेयर में क्या फ़र्क होता है। तो देखिए, लेज़र कटिंग में जो हेयर होते हैं उसको हम नीचे की तरफ डाउन करके करते हैं और लेयर में उसको थोड़ा सा उठा के आ, करते हैं, जैसे कि उस उसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखते हैं। जैसे आप ये देख सकते हो मैंने ऊपर रखा हुआ है। अगर लेज़र करना होता ना तो उसको मैं थोड़ा सा शोल्डर से टच करके करती या जहाँ पर भी डायरेक्शन होता वहाँ से थोड़ा डाउन कर करके नीचे की तरफ करती। लेज़र, लेयर और फेदर तीनों के डिफरेंस के ऊपर मैं वीडियो बना चुकी वो वीडियो अगर आप लोग देख लेंगे ना तो आपका जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा कि तीनों की कटिंग में एक्चुअल में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे देखिए लास्ट वाले हेयर को भी कान के ऊपर से लेके आना है और सामने की तरफ इस तरीके से आपको कट कर देना है। तो लास्ट वाली लेयर को जब मैं कट करी ना तो वो थोड़ा सा फेदर लुक में, जैसे कि फेदर में हम सामने की तरफ लाते हैं ना वैसे ही करना है। उसके बाद में इस तरीके से कोम करते हुए आपको नीचे की तरफ डाउन करके अच्छे से चेक कर लेना है। तो ये हो चुका है। सेम यही प्रोसेस हमें इधर भी कंप्लीट करना है। तो इसमें जो है मैंने लेयर के साथ साथ में जो लास्ट वाली लेयर थी उसमें जो है मैंने फेदर कट का लुक दिया हुआ है। तो लेयर, फेदर एंड फ्लावर तीन कटिंग मैंने इसमें जो है मिक्स की हुई है। सेक्शन वाइज आपको हेयर को लेना है, सामने की तरफ लाएंगे, फेस को सीधा रखेंगे। जब भी आप कटिंग करें अक्सर लोग थोड़ा सा डाउन कर लेते हैं, बट आप फेस को सीधा करके करेंगे। तो इसको भी गाइडलाइन के साथ में मिक्स करते हुए तिरछा कट करेंगे तो यहाँ पे हमारी जो कटिंग है फिर वो कंप्लीट हो जाएगी। और मैं इनके बालों पे कोई ब्लो ड्राई वगैरह नहीं करूँगी, सिर्फ और सिर्फ आपको ऐसे ही कोम करके दिखाने वाली हूँ। ओके, ये देखिए तिरछा कट करना रहेगा, जो भी आपको एक्स्ट्रा लगेगा सिर्फ आपको वही कट करना है। उसके बाद में हल्की हल्की सी नोचिंग कर देनी है। तो ये कटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको सामने से दिखाती हूँ लुक। ये देखिए कितना सुंदर जो है इसमें लेयर स्टेप्स आ चुके हैं। उसके बाद में ये काफ़ी हद तक तो ड्राई हो चुके हैं। मैं आपको बैक में करके भी दिखाऊंगी अच्छे से। फ्रंट कटिंग के लिए बीचों बीच से एक पतली सी लेयर को उठाना है और छोटा बड़ा उनकी पसंद के हिसाब से रखेंगे। मैं यहाँ पे मीडियम रखने वाली हूँ, बहुत शॉर्ट नहीं बहुत लॉन्ग नहीं। बस एक चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि जब भी लेयर को आप उठाएंगे तो पतली लेयर लेंगे, क्योंकि अगर बहुत थिक लेयर आप कट करेंगे तो वो ड्राई होने के बाद में बहुत अजीब दिखेगा। तो इस तरीके से आपको कटिंग करना है कि वो अगर साइड में रखें तो अच्छा लुक दिखे, पूरा फेस पे फैलना नहीं चाहिए। तो मैंने भी जो है यहाँ पे एक मीडियम सी लेयर ली और आपको दो दो से दो से तीन बार ऊपर की तरफ हेयर को लेके जाना है और थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से कट कर देना है। तो फाइनली यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। ये देखिए सामने से कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बैक से मैं आपको अप्रॉन हटा के दिखाने वाली हूँ। अगर इसमें आप थोड़ा सा ब्लो ड्राई कर देंगे ना तो स्टेप्स का लुक जो है ना वो और भी ज़्यादा आपको निखर के दिखेगा। सो गाइस, कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। कल मिलते हैं एक नई वीडियो।